इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स या कह सकते हैं e-commerce या कह सकते हैं इंटरनेट कॉमर्स, इसका इस्तेमाल हम लोग जनरली क्या करते हैं, चीज़ों को खरीदने के लिए और बेचने के लिए। कई पॉपुलर साइट्स का नाम लेते हैं, अमेजॉन हो गया आपका, आपका OLX हो गया और एक तरीके से आपका फ्लिपकार्ट हो गया, और भी कई सारे होते हैं। तो इनमें मेजर सिक्योरिटी थ्रेट्स क्या आते हैं e-commerce के अंदर, उसको आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, जो कि cyber security का एक पार्ट है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे आता है 10 से 12 मार्क्स में। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं। आपको मैं इस कॉन्सेप्ट को 5 से 6 मिनट में पूरा पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो जब हम लोग किसी चीज़ को भी खरीदने जाते हैं तो एक साइट में दो लोग होते हैं, एक होता है मर्चेंट जो कि सामान दे रहा है, रिलायबल है अनरिलायबल है उसकी बात बाद में करेंगे। एक होता है हमारा कस्टमर जो कि अननोन है, लेकिन इसके साथ तीसरा एक और होता है, वो होता है अटैकर, जिसका काम बस इतना है कि उसे आपके डेटा को चुराना है और उस डेटा को इस्तेमाल करना है अपने इंटेंशनल पर्पस के लिए, आपकी इंफॉर्मेशन के थ्रू, आपके debit card इंफॉर्मेशन के थ्रू आपकी मनी को एक तरीके से चोरी करना है, जो एक अटैकर का काम है। तो e-commerce के थ्रेट क्या-क्या हो सकते हैं? सबसे पहला तो एक्सीडेंटल हो सकता है। मान लीजिए आपने किसी ट्रांजैक्शन को किया, उस ट्रांजैक्शन को करते टाइम आपका इंटरनेट बंद हो गया या कोई प्रॉब्लम हो गई और ट्रांजैक्शन बीच में रुक गया, पूरा नहीं कंप्लीट हो पाया, तो 48 आवर्स के अंदर वो आपके पास रिकवर हो जाएगा। तो एक तरीके से एक्सीडेंटल है। ह्यूमन एरर क्या है, आपने ट्रांजैक्शन करने में कोई गलती की, उस वजह से कुछ हुआ तो, लेकिन पर्पसफुल क्या, इंटेंशनल, मतलब जानबूझ के हुआ है। अब ये जो इलेक्ट्रॉनिक थ्रेट्स होते हैं, इसमें कौन-कौन से थ्रेट्स आ सकते हैं हमारे? पहला electronic payment system में, दूसरा ecash में, तीसरा डेबिट और credit card में। इन तीनों को हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं इसके अंदर, तो देर ना करते हुए सबसे पहले की बात करते हैं जो कि है electronic payment system. अब देखिए, सबसे पहली बात पेपरलेस ट्रांजैक्शन है, किसी पेपर की आवश्यकता नहीं है, नॉर्मल आप किसी कोड्स के थ्रू इनके थ्रू काम कर सकते हैं। डिजिटल ट्रांजैक्शन है, यूजर फ्रेंडली है और लेस टाइम कंज्यूमिंग है। बस आप अगर यूपीआई का इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक तरीके से आपको कोड डालना है और एंटर। Debit credit card का कर रहे हैं तो आपको नंबर डालना है, आपकी सीवीवी डालनी है, आपका ओटीपी डालना है और ट्रांजैक्शन हो गया। सबसे कम टाइम में आपका काम हो गया। अब जब हम लोग electronic payment system का इस्तेमाल करते हैं तो हमारी एक वेबसाइट होती है जहां पे जब हम लोग किसी गुड को सेलेक्ट कर लेते हैं तो हम लोग पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और जैसे ही इस पे वाले पे क्लिक करते हैं तो हम लोग एक पेमेंट गेटवे पे जाते हैं और उस पेमेंट गेटवे में जाके हम लोग इंफॉर्मेशन फिल कर रहे होते हैं। तो सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं कि जब आप पे से पेमेंट गेटवे पे जा रहे हो, इसके बीच में अटैकर जो है वो आपका रूट बदल दे और आप मर्चेंट वाली गेटवे पे ना जाके अटैकर वाले गेटवे पे चले जाएं और वहां पे अपने ट्रांजैक्शन को परफॉर्म करें और वहां से वो आपके ट्रांजैक्शन को ले भी सकता है और उसको सेम टाइम पे कहीं और करके आपके डेटा को चोरी भी कर सकता है। पहली पॉसिबिलिटी यहाँ होती है। दूसरी होती है जब पेमेंट प्रोसेसिंग हो रही होती है उस टाइम पे वो आपकी पेमेंट को चुरा सके। तो ये मेन दो मेजर थ्रेट होते हैं आपके इसमें electronic payment system में। होते तो कई सारे भी हैं, अगर कोई साइट में लूप होल है तो वहां से भी आपकी इंफॉर्मेशन को निकाला जा सकता है। दूसरा होता है ecash. ecash में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जो मनी होती है उसको वैलेट में लाके स्टोर कर लेते हैं अपने बैंक अकाउंट से और उसको शॉपिंग या किसी चीज़ के लिए यूज़ करते हैं। अगर आप जिस ई वैलेट का इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें लूप होल है तो जब आप बैंक से ट्रांजैक्शन कर रहे होंगे उसी टाइम पे आपके ecash को चुराया जा सकता है अटैकर द्वारा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो भाई वेल एंड गुड, आप अप्लाई करेंगे कैश के लिए, कैश आपके पास आ जाएगा, उससे आप ecash से मर्चेंट को कुछ भी पेमेंट करके उससे गुड्स को खरीद सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना होगा जिस मर्चेंट को आप पैसे दे रहे हैं वो भी अनरिलायबल ना हो कि आपके पैसे ले और फिर <laughs> ठीक है। और मर्चेंट जो होता है आपको पेमेंट को एक्सेप्ट करने के लिए पहले वेरीफाई करता है बैंक से, उसके बाद जब उसका कैश अप्रूव्ड हो जाता है तो भाई साहब ठीक है। तो इस तरीके से ये साइकिल जो है वो चलती है। बैंक से कस्टमर ने पैसा लिया, वो मर्चेंट के पास गया और फिर बैंक में गया और ये कंटिन्यू चलता रहता है। <clears throat> सबसे तीसरा जो और मेन चीज होती है वो होती है क्रेडिट और debit card की। कई बार हम लोग ने ऐसी चीजें अखबारों में भी सुनी होंगी और कई जगह पढ़ी भी होंगी और हम लोगों को कई लोगों ने बताई भी होंगी कि जब भी एटीएम में जाओ तो पहले चेक कर लो कोई कार्ड रीडर या कैमरा तो नहीं लगा है। वो ऐसा किस लिए? क्योंकि ऐसे केसेस हुए थे जहां पे आपने कार्ड डाला तो एक रीडर लगा था जिसने आपके कार्ड को रीड कर लिया है, नीचे कैमरा लगा है जिसने आपके पिन को देख लिया और उसके थ्रू वो आपके कार्ड की डुप्लीकेसी करके उससे आपके ट्रांजेक्शन और आपके बैंक अकाउंट को खाली कर सकते हैं, आपके मनी को चुरा सकते हैं। इस चीज को हम लोग बोलते हैं स्किमिंग, जो कि एक बहुत ज्यादा चलन में है। दूसरी होती है फिशिंग, मतलब कि जिस वेबसाइट पे आप पेमेंट करने जा रहे हैं उस वेबसाइट का ही फेक पेज बना रखा है और आप उस फेक पेज पे चले गए और आपने वहां से एंटर करके पेमेंट कर दी। मतलब आपने पेमेंट मेन वेबसाइट पे नहीं की, उसी के जैसे दिखती हुई सिमिलर वेबसाइट पे की जो कि अटैकर द्वारा बनाई गई थी, और वहां से आपके debit card या credit card की इंफॉर्मेशन को चुरा लिया गया। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? फिशिंग। और तीसरा होता है पॉइंट ऑफ सेल, मतलब कि जिस जगह पे आप खड़े हैं, जहां पे आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, आपने एक बार कार्ड को स्वाइप किया, आपने एंटर किया, पेमेंट कर दी, लेकिन आपने दोबारा फिर कर दिया। अब बाई चांस की बात है कि सामने वाले ने आपसे करवाया कि आपसे बोला गया या कुछ भी किया गया, आपको एक तरीके से कंफ्यूज किया गया कि अभी पेमेंट नहीं हुई, आपको एक बार और स्वाइप करना पड़ेगा, आपने स्वाइप कर दिया, उसके पास पिन देख लिया था, उसने आपको एंटर करते हो और आपके बैंक अकाउंट से वो भी रुपए निकाल सकता है। तो ये मेजर थ्रेट्स होते हैं जो e-commerce के अंदर हमारे आते हैं इसकी सिक्योरिटी पर्पस को लेके। I hope so आपको पसंद आया होगा। पूरी cyber security की जो playlist है उसका लिंक description में है। मैं हूं एकांत पाठक, आप देख रहे थे study with Ekant Pathak YouTube channel. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day. मैं साइड में हट जाता हूं, आप इसको अपनी तरीके से नोट डाउन कर सकते हैं।